तो दोस्तों, दो दिनों पहले हम लोगों ने एक वीडियो में डिस्कशन किया था भारत और ब्रिटेन के बीच में होने वाले fta को लेकर, और मैंने आपको बताया था अलग-अलग रिपोर्ट्स के माध्यम से कि ब्रिटेन की जो इकोनॉमी वगैरह है वो आने वाले कुछ ही समय में पूरी तरह से ध्वस्त हो सकती है। और ब्रिटेन जो कि यूरोप का ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया का सबसे बड़ा सुपर पावर हुआ करता था, उसके ऐसे दिन आ सकते हैं कि वो यूरोप में सबसे कम इकोनॉमी वाला देश बन जाए। और ऐसी परिस्थिति में भारत के साथ अगर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हो जाता है तो ये उसके लिए कितने ज़्यादा बेनिफिट वाली डील होगी, इन सबको लेकर हम लोगों ने डिटेल में चर्चा की थी। लेकिन पिछले दिनों भारत के उच्चायुक्त जो कि ब्रिटेन में मौजूद हैं, वहां पर खालिस्तानियों ने जिस हिसाब से उपद्रव किया था, जिसके बाद भारत और UK के बीच में तकरारें काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई थी और दोनों देशों के बीच का फ्रैक्शन जो था वो पूरी दुनिया को देखने के लिए मिला था। तो इन सब घटनाओं के बाद ब्रिटेन के कई सारे एक्सपर्ट्स और कई सारे मीडिया हाउसेस को ये लग रहा था कि शायद भारत अब यहाँ पर इस परिस्थिति का फायदा जरूर उठाएगा और भारत हो ना हो fta की डील को पोस्टपोन कर सकता है या फिर कैंसिल भी कर सकता है, और ऐसा करके भारत ब्रिटेन को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर सकता है। और इसको लेकर वो लोग काफ़ी चिंतित भी थे। कहने का मतलब ब्रिटेन का कोई भी बड़ा अर्थशास्त्री हो या बाकी के जो मीडिया हाउसेस वगैरह हैं या जो उनकी गवर्नमेंट है, ये बहुत ज़्यादा उतावली है भारत के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करने के लिए। मैंने उस समय भी आपको बताया था जब लिज ट्रस प्राइम मिनिस्टर बनी थी और उनके दौरान जो डेडलाइन सेट की गई थी फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को लेकर, उस दौरान नहीं हो पाई थी और इसके लिए ब्रिटेन ने ऐसा जताया था कि मानो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करके वो भारत पर एहसान करेंगे। तो मैंने उसी समय कहा था कि ऐसा नहीं है, भारत से ज़्यादा इसको लेकर ब्रिटेन को फायदा होगा, क्योंकि भारत एक बहुत बड़ा मार्केट है। सोचिए ब्रिटेन की कितनी सारी कंपनीज इस फ्री ट्रेड का फायदा उठाकर भारत को एक्सपोर्ट कर सकती है। तो अल्टीमेटली भारत के लिए तो ये ज़रूरी है ही है, लेकिन ब्रिटेन के लिए उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन जो नई परिस्थितियां जनरेट हुई थी इनके बाद ऐसा लग रहा था कि शायद भारत अब इस फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को थोड़ा सा लेट करेगा। लेकिन यहाँ पर खबर निकल कर आई है कि रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर मोदी ने ऋषि सुनक के साथ फोन पर बातचीत की है। जी हाँ, और इस बातचीत के दौरान फ्री ट्रेड एग्रीमेंट ही मेन मुद्दा रहा। मैंने जैसा कि आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि fta को लेकर आठ राउंड की बातचीत हो गई है, कुछ और राउंड बाकी है। तो यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर मोदी की तरफ से ये कहा गया है कि जितनी भी बातचीत बाकी है और जितने भी समझौते बीच में करने होंगे उन सभी के ऊपर जल्द से जल्द काम किया जाए ताकि दोनों देशों के बीच में fta साइन करवा लिया जाए। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि लास्ट मंथ यानी मार्च 2023 में ही आठवें दौर की बातचीत भारत और ब्रिटेन के बीच में हुई थी। और वैसे भी बताया जा रहा है कि भारत और ब्रिटेन के बीच में जो व्यापार है वो काफी ज्यादा तेजी से बढ़ रहा है। एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर बताया गया है कि साल 2022 में 34 बिलियन GBP का व्यापार हुआ था दोनों देशों के बीच में, जो कि एक ही साल में 10 बिलियन GBP बढ़ गया। यहाँ पर GBP का मतलब मैं आपको बता दूं कि ग्रेट ब्रिटेन पाउंड से मतलब है, यानी जो ब्रिटेन की करेंसी है पाउंड, उसे GBP कहा जाता है। तो साल दर साल अगर दोनों देशों के व्यापार में इतनी इतनी बढ़ोतरी होगी तो डेफिनेटली फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की यहाँ पर आवश्यकता दिखाई दे रही है दोनों देशों को। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि भारत हो या फिर ब्रिटेन हो, दोनों ही पक्षों की तरफ से इस बात का खंडन कर दिया गया है कि जो भारतीय उच्चायुक्त में हमले वगैरह हुए थे और इससे fta पर किसी तरह का कोई इम्पैक्ट पड़ेगा तो ऐसा नहीं होगा। इसके लिए भारत और ब्रिटेन दोनों की तरफ से बता दिया गया है कि नहीं, इसका कोई भी fta के ऊपर इम्पैक्ट नहीं पड़ने जा रहा है। और fta के लिए जो बातचीत हमारी चल रही थी वो ऐसी ही चलेगी। इवन अब जो प्राइम मिनिस्टर मोदी द्वारा जो फ़ोन किया गया है, इसके बाद इसे फास्ट ट्रैक करने की कोशिशें की जाएंगी। हालांकि यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अंदर खाने दोनों देशों के बीच में इन सब चीज़ों को लेकर चर्चा ज़रूर हुई है, यानी जो उपद्रव वगैरह हुए हैं भारत के उच्चायुक्त के ऊपर और जो भारत से भगोड़े भागते हैं वहाँ पर शरण ले लेते हैं, इन सब चीज़ों को लेकर बातचीत हुई है। और बताया जा रहा है कि इन सब के ऊपर एक्शन लेने और साथ ही इनका प्रत्यारोपण भारत को करने के लिए भी दोनों पक्षों के बीच में बातचीत हुई है। और पीएम मोदी की तरफ से जोर देकर कहा गया है कि इनके प्रत्यारोपण के लिए जो भी पहल आप कर सकते हैं वो जल्द से जल्द कीजिए। जितने भी आर्थिक अपराधी हैं भारत में जो कि भागकर इस समय ब्रिटेन में बस चुके हैं, उन सभी को भारत भेजा जाए, जिसमें माल्या आते हैं, नीरव मोदी है और इस तरह के कुछ और नाम जो प्रचलित हैं हम सभी लोग जानते ही हैं। तो अब देखने वाली बात रहेगी कि इस फोन कॉल के बाद में कितना और समय लगता है fta को साइन होने में। हालांकि ये fta मैं आपको बता दूं कि भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत जरूरी था। भारत को भी एक विंडो मिल जाएगी ब्रिटेन नाम की, जिसके जरिए भारत एंटर कर सकता है यूरोपियन यूनियन तक। जी हाँ, इस समय वैसे यूरोपियन यूनियन का सदस्य तो नहीं रहा है ब्रिटेन, लेकिन फिर भी ब्रिटेन की बहुत साख है यूरोपियन यूनियन के अंदर। हमारा व्यापार इसी fta के जरिए ब्रिटेन से पूरे यूरोपियन यूनियन तक बड़ी आसानी से पहुंच सकता है। वैसे मैं आपको ये भी बता दूं कि यूरोपियन यूनियन के साथ भी हमारे फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को लेकर बातचीत चल रही है और छः से सात राउंड इन सबको लेकर बातचीत ऑलरेडी हो चुकी है, तो वो भी ऑन ट्रैक है। लेकिन वो जब तक नहीं होता और ब्रिटेन से हो जाता है तो ये भी हमारे लिए काफ़ी बड़ी अचीवमेंट की बात होगी। हालांकि ज़्यादा फायदा फिर भी मैं कहूँगा कि ब्रिटेन को ही होगा, क्योंकि भारत बहुत बड़ा देश है, यहाँ पर बहुत सारे स्कोप हैं, आपकी कंपनीज यहाँ पर ढेरों इन्वेस्ट करके अच्छा खासा प्रॉफिट उठा सकती है। वैसे अब इस नए डेवलपमेंट पर और प्राइम मिनिस्टर मोदी की तरफ से जो फोन किया गया है और, और fta को जल्दी से जल्दी करने की बात कही गई है, इसको लेकर आपका ओपिनियन क्या है, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा।